पता नहीं मैं हर बार इस सिचुएशन में कैसे फंस जाती हूँ। मैं अपने पुराने शूज को एक नया लुक देने वाली थी और जिसके लिए मैंने ऑलमोस्ट सारी तैयारी भी कर ली थी, लेकिन मैंने सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे तो ध्यान ही नहीं दिया और वो है मेरे शूज की हालत। ये पुराने तो है ही और गंदे भी हो रखे हैं, लेकिन प्रॉब्लम वो नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि ये झड़ भी रहे हैं। अब मेरे पास है दो ऑप्शन। एक तो ये है कि मैं इस पूरे प्रोजेक्ट को छोड़ दूं क्योंकि इसमें पूरा पूरा रिस्क है कि एंड में मेरी सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा, या फिर दूसरा ऑप्शन है कि मैं थोड़ा रिस्क लेके इन पे काम शुरू करूं और देखा जाए जो भी होगा। वैसे आप मेरा हौसला बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर सकते हो। यार मुझे पाँच से दस मिनट लगे अपने आप को समझाने में, लेकिन फाइनली मैंने चूज किया है सेकेंड ऑप्शन। अब देखते हैं मेरी मेहनत सफल होगी या बर्बाद। तो ट्रांसफॉर्मेशन के लिए सबसे पहला स्टेप होगा इस गंदे शूज को साफ करना। यार ये पपड़ियां देख के तो दीवारों की पपड़ियां याद आ गई। मैंने सच में किसी शूज की ऐसी पपड़ियां निकलते हुए नहीं देखी आज तक। वेल पहले इन्हें साफ कर लेती हूँ, फिर देखते हैं इनका क्या करना है। इसे साफ करने के लिए एक निंजा टेक्निक है मेरे पास, but I am not sure कि वो काम भी करने वाला है या नहीं। और वो टेक्निक है चमचमाती हुई व्हाइट टूथपेस्ट। तो मैंने ले ली है कोलगेट व्हाइट टूथपेस्ट। ध्यान रहे जेल बेस्ड टूथपेस्ट मत लेना। और हमें चाहिए एक टूथब्रश। अब अपने दांत साफ करने वाला ही टूथब्रश मत ले लेना, वरना पता चला दांत भी इसी से साफ हो रहे हैं और जूते भी। Okay bad joke. सफाई चालू करने से पहले शूज के लेसेस निकाल लेती हूँ और अब लगा देती हूँ टूथपेस्ट और रगड़ना चालू। यार वैसे तो कहते हैं शूज को कभी भी पूरा गीला नहीं करना चाहिए साफ करते टाइम, बट यार कोई और ऑप्शन भी तो नहीं बचा। रगड़ते रगड़ते मेरी हालत खराब हो गई है। वैसे लग तो रहा है कि जूता साफ हो रहा है, बट यार इनका झड़ना तो खत्म ही नहीं हो रहा। अब तो लग रहा है साफ करते करते कहीं जूता ना साफ हो जाए। अब जितनी पपड़ियां निकलती है निकल जाने दो, कांट हेल्प। जूता ट्रांसफॉर्म होने के बाद झड़ने से अच्छा है कि अभी जितना झड़ना है झड़ जाए। ओके, तो दोनों शूज पर टूथपेस्ट रगड़ दिया है और अब मैं इनको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ने वाली हूँ और तब तक लेसेस को डिटर्जेंट से अच्छे से वॉश करने वाली हूँ। थोड़ा ब्रश भी मार देती हूँ। मुझे बहुत टेंशन हो रही है इनका झड़ना देख के, पता नहीं ट्रांसफॉर्म कैसे करूंगी इसे। अब 10 मिनट के बाद मैं आ गई हूँ इसे नॉर्मल पानी से धोने। Let's see इनका हाल क्या है। I must say काफी हद तक साफ हो गए हैं शूज। I think अगर मैंने इन्हें रेगुलरली साफ किया होता तो मेरे शूज अभी चमचमाते हुए होते, but now I can see कि थ्रेड वर्क पे अच्छे से क्लीन नहीं हुआ है, प्लस सोल भी थोड़ा येलो ही दिख रहा है। I think ये पुराना हो गया है, ये वो वाला येलोपन है। वैसे तो I am quite happy with the results, as पुराने शूज में कितनी ही सफाई एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इन सब के चक्कर में मैं तो ये बताना ही भूल गई कि इसमें मैं बनाने क्या वाली हूँ। तो देखो यार, शूज को डेकोरेट करने के लिए मैंने सोचे थे तीन ऑप्शंस, या तो लेसेस, रिबन्स, बीड्स, इन सब चीजों से डेकोरेट कर सकते हैं, या फिर एम्ब्रॉयडरी, या फिर इन्हें पेंट कर सकते हैं। लेकिन जब मैंने ये ऑप्शंस एनालाइज किए तब ऑप्शन वन इसलिए रिजेक्ट हो गया क्योंकि मुझे इसका लुक सेटल रखना था, ना कि ग्लैमरस लुक देना था। और ऑप्शन टू इसलिए रिजेक्ट हो गया क्योंकि एम्ब्रॉयडरी करना मुझे नहीं लगता कि एक ग्रेट ऑप्शन था। शूज की हालत ऑलरेडी खराब है और मुझे नहीं लगता सुई चुभोना एक अच्छा ऑप्शन है। तो हमारे पास बचा है ओनली लास्ट ऑप्शन और मेरा फेवरेट भी। गाइज मैंने जो भी art सप्लाईज यूज किया है तो वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो do check it out. अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पेंट क्या करूं। अब ये कोई स्क्वायर या राउंड कैनवस तो है नहीं कि कोई सीनरी या पोर्ट्रेट बनाऊं। आई मीन बना सकती हूँ, बट कितना अजीब लगेगा ना कि किसी की फोटो मेरी शूज में। तो कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा जो इसकी शेप को कॉम्प्लीमेंट करे And at the same time मुझे पसंद भी आना चाहिए। ऑल्सो मैं इसे पेंट से पूरा कवर भी नहीं करना चाहती क्योंकि व्हाइट शूज का फील भी तो होना चाहिए ना। ऐसे में तो मेरे दिमाग में बस एक ही चीज आ रही है, डूडल। बट डूडल में भी क्या बनाऊं, फूल पत्ते, कार्टून कैरेक्टर्स, या फिर क्या आप भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रही हूँ? तो चलो मैं अपने कलर्स ले आती हूँ और धुले हुए शूज ले आती हूँ। वैसे कलर्स में मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं मार्कर्स का यूज करूँ या फिर हमारे प्यारे Acrylic कलर्स का। टॉस कर लेते हैं, हेड्स आया तो मार्कर और टेल आया तो Acrylic कलर्स। चलो सिक्के उछल जाओ, और ये है टेल। तो फटाफट से मैं अपने Acrylic कलर्स ले आती हूँ और फूड डूडल बनाना स्टार्ट करती हूँ। पहला फूड इलस्ट्रेशन क्या बनाऊँ? पिज्जा, यमीलिशियस पिज्जा। वैसे मेरा प्लान ये है कि जहाँ जहाँ ये क्रैक्स है वहाँ वहाँ मैं ये फूड इलस्ट्रेशन पेंट करूँ ताकि इनके पीछे मेरे सारे क्रैक्स छुप जाए। तो सबसे पहले हम पिज्जा का बेस रेडी करेंगे, सेम उसी तरह जैसे पिज्जा बनाते हैं। वेल ये उबड़ खाबड़ सरफेस पे पेंट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है और मुझे नहीं लगता कि इसे पेंट करने के बाद भी इन क्रैक्स को मैं छुपा पाऊंगी। मुझे लग रहा है मैं फेल होने वाली हूँ। क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? हाँ, वही करते हैं जो कैनवस को स्मूथ करने के लिए करते हैं, Gesso का एप्लीकेशन। तो मैं अप्लाई करने वाली हूँ इस पे Gesso ताकि हमें एक स्मूथ सरफेस मिले। तो जैसा कि आप देख रहे हो मैं इन क्रैक्स को फिल करने की कोशिश कर रही हूँ अप्लाइंग Gesso. जहाँ जहाँ भी मुझे ये दिख रहे हैं मैं फिल करती जा रही हूँ। ऑल्दो एकदम स्मूथ तो नहीं हो रहा है सरफेस, बट स्टिल पहले से बेटर है। जहाँ जहाँ मैंने Gesso अप्लाई किया है वहाँ वहाँ व्हाइट ज्यादा दिख रहा है। दैट मीन्स इसके ड्राई होने के बाद हमें फिर से Gesso का एक कोट अप्लाई करना पड़ेगा। तो हमारे शूज सूख चुके हैं और अब मैं इन पे Gesso अप्लाई कर देती हूँ फटाफट। बट मैं सोल पे अप्लाई नहीं करूंगी, एज ना ही मेरा ये प्लान है और ना ही मुझे ये लगता है कि पेंट वहाँ पर टिकने वाला है। मुझे सच में स्कूल के दिनों की याद आ गई जब व्हाइट शूज में पॉलिश किया करते थे। वेल इसके ड्राई होने के बाद मैं वापस से अपना पिज्जा पेंट करती हूँ। मैं उसी स्टेज में आ गई जहाँ से शुरू किया था। एनीवेज, तो पिज्जा पेंट करने के बाद इसमें नन्हे मुन्ने एलिमेंट्स भी ऐड करूंगी ताकि मेरा जूता देख के लोगों को खाने का मन कर जाए। मेरा जूता नहीं, खाना ऑफ कोर्स। हाँ, हर फूड आइटम का एक फेस भी ऐड कर देती हूँ, इससे चीजें और भी क्यूट लगेंगी। अब इसे थोड़ा और डिलीशियस दिखाने के लिए चीज ऐड करना तो बनता है। वैसे आपको पिज्जा विद चीज पसंद है या विदाउट चीज? अब मैं नेक्स्ट बनाऊंगी डोनट। पहले तो ऐसा मैंने सोचा नहीं था, बट painting करते करते आइडिया आया कि इस शूज के लेस वाले होल को ही डोनट का होल बना देती हूँ। सच में कुछ कुछ आइडियाज तो ऑन द फ्लाई ही आते हैं। तो ये पेंट करते करते मेरा दिन खत्म हो गया और नेक्स्ट डे जब मैंने अपने शूज देखे तो मेरे साथ वही हुआ जो होना चाहिए था। मुझे वो गलतियां दिखी जो मुझे कल नहीं दिख रही थी। मुझे समझ में आया कि ये इलस्ट्रेशंस काफी छोटे बन गए हैं जो कि दूर से दिखने भी नहीं वाले हैं। तो मैंने डिसाइड किया कि मुझे इनका साइज बड़ा करना पड़ेगा। O M G, I just realise कि मेरी कल की मेहनत सारी बर्बाद हो चुकी है। ऐसा लग रहा है कि मैं आगे बढ़ ही नहीं पा रही हूँ। मुझे इसके ट्रांसफॉर्मेशन का सपना टूटता हुआ नजर आ रहा है। यार जब ऐसा होता रहता है ना तो बार बार हिम्मत जुटाना बहुत मुश्किल होता है। बट मुझे सच में बहुत मन था इस शूज को पहनने लायक बनाने का, इसलिए ये सारे फेलियर्स के बाद भी मैं लग गई वापस से। यार जब तक पिज्जा का बेस ड्राई हो रहा है तब तक मैं डोनट का बेस रेडी कर लेती हूँ, इससे हमारा बहुत सारा टाइम सेव हो जाएगा एज हम ड्राई होने का वेट नहीं करते बैठेंगे। वैसे मैं सोच रही हूँ प्रोसेस को स्पीड अप करने के लिए सबसे पहले बेसिक शेप्स ड्रॉ कर लेती हूँ ताकि कहाँ कहाँ क्या क्या चीजें आने वाली है उसका आइडिया लग जाए और फिर हम उसके डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। वैसे तो हर एक फूड इलस्ट्रेशन अपने आप में एक कंप्लीट आर्टवर्क है जिसे आप एंड टू एंड एक साथ बना सकते हो, बट मुझे लगता है कि कलर ब्लॉक करना पूरे शूज में और फिर डिटेल्स ऐड करना एक अच्छा अप्रोच है। तो शूज के फ्रंट में मैंने पेंट किया है बर्गर और अब मैं धीरे धीरे और एलिमेंट्स ऐड करती जा रही हूँ। मैंने ट्राई किया है कि हर एक फूड इलस्ट्रेशन को दो बार बनाऊं। वैसे जहाँ जहाँ कर्व्स है वहाँ वहाँ पेंट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है। वैसे मैंने एक और चीज नोटिस की कि है तो ये शूज ही ना, इसलिए कलर्स तुरंत अब्सॉर्ब नहीं हो रहे हैं, इसलिए इट्स बेटर कि लेयर्स में शेडिंग करे। यार वैसे मुझे लग नहीं रहा है कि इतना रियलिस्टिक पेंट करने की जरूरत है, इसलिए अब मैं सिंपल प्लेन कलर से फटाफट चीजें बनाती जा रही हूँ। वैसे ये था मेरा ब्लूबेरी का सोडा वाला ग्लास और अब मैं बना रही हूँ फ्रूटी का डब्बा। यार मेरे टाइम पे तो फ्रूटी ग्रीन कलर के डब्बे में आती थी। वैसे अब मैं ऐसे ही छोटे मोटे और फूड इलस्ट्रेशंस बनाती जा रही हूँ, जैसे ice cream, orange cream biscuits. ओ ये मुझे बहुत पसंद था। सबसे पहले तो अंदर का क्रीम गायब हो जाता था। अब मैं पूरे शूज में पॉपकॉर्न ऐड कर रही हूँ जहाँ जहाँ मुझे गैप दिख रहा है। ओके, अब बारी है प्लेन कलर से और डिटेल्स ऐड करने की। यार मैं ये सोच रही हूँ कि अच्छा हुआ दूसरे शूज को साथ साथ पेंट नहीं किया, वरना दोनों शूज में इतनी बार रीवर्क करना पड़ता, मेरी तो बैंड बज जाती। Well I think I am done और अब बारी है इसे आउटलाइन करने की। मैं ब्लैक मार्कर की हेल्प से आउटलाइंस बनाती जाऊंगी और क्यूट क्यूट फेस भी ऐड करती जाऊंगी हर एक फूड आइटम में। वैसे सच बताऊं मैंने आउटलाइंस करने का नहीं सोचा था, बट आई रियलाइज कि विदाउट आउटलाइंस दूर से कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि इनके शेप्स को और डिफाइन करना पड़ेगा।
अच्छा।
बाय द वे अगर आपको याद होगा तो मैंने बेस को भी पूरा भरने का नहीं सोचा था, बट पेंट करते करते आई रियलाइज कि ज्यादा स्पेस अच्छा नहीं दिख रहा है। अच्छा इसलिए भी नहीं दिख रहा था क्योंकि मेरा बेस स्मूथ नहीं था। बहुत सारी चीजें तो मैंने ऑन द फ्लाई सोची और ऐड की। आई एम ग्लैड कि इतनी रुकावटें आने के बाद भी मैं बस करती चली गई। And let me tell you, outline draw करने वाला part is the most satisfying thing in the whole process. Well मैंने सेम प्रोसेस को दूसरे शूज में भी रिपीट कर दिया है और दूसरे शूज का काम तो बहुत जल्दी हो गया क्योंकि सारा एक्सपेरिमेंट हमने फर्स्ट शूज में ही कर लिया था। अब पेंट तो कर दिया, लेकिन अगर इसके कलर्स उखड़ गए तो इसलिए इस पे अप्लाई करना पड़ेगा varnish. I hope liquid varnish से मार्कर ना फैले, वरना इतनी सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। ओ ये तो फैल रहा है, अब क्या करूं? हाँ, Spray Varnish ट्राई करके देखती हूँ। फिंगर्स क्रॉस्ड। मैं थोड़े से एरिया में ही अप्लाई करके देखूंगी। प्लीज मत फैलना यार। Let it dry for some time and फिर देखती हूँ। गाइज ये है मेरे पुराने आई मीन नए शूज। आई कांट बिलीव कि मैंने इन शूज को ऐसा बना दिया है and I am so happy कि मैंने सेकंड ऑप्शन चूज किया था। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ये देख लो।